हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आनंद और आप देख रहे हैं TheCommerceTutor. आज के इस वीडियो में हम जो अपनी डिस्कशन कर रहे थे rectification of errors की, वहाँ पर हम जो टॉपिक डिस्कस कर रहे थे ना, जहाँ पर एरर्स जो हैं वो ट्रायल बैलेंस बनाने से पहले ही डिटेक्ट हो जा रहे हैं और उनकी रेक्टिफिकेशन एक कंप्लीट journal entry के थ्रू पॉसिबल है, उस वाले पार्ट में हमने एक illustration ऑलरेडी देख लिया था पिछले लेक्चर में, और इस वीडियो में हम एक और illustration करेंगे जो कि इंस्टीट्यूट के mat में ही दी हुई है और वो है illustration 3। तो आज के वीडियो में बेसिकली हम यही illustration 3 जो है इसको पढ़ेंगे और इसकी सोल्यूशन करेंगे। तो देखो फर्स्ट लाइन में क्या लिखा हुआ है, give journal entries to rectify the following. ठीक है, तो अब आप काम करो, आप स्क्रीन पे ध्यान दो थोड़ा, और हम लोग क्या देखेंगे यहाँ पर illustration 3। तो पहली ही लाइन में लिखा हुआ है गिव journal entries, मतलब आपको पता चल जाना चाहिए कि ये जो एरर्स हैं यहाँ पर दिए हुए हैं उनको journal entry से रेक्टिफाई किया जा सकता है। ओके, अच्छा चलो आगे बढ़ते हैं। पहली एंट्री क्या है पढ़ते हैं। A purchase of goods from Ram amounting to rupees 150 has been wrongly entered. ध्यान देना, हर वर्ड पे ध्यान देना। Has been wrongly entered through the sales book. Okay, तो एक एक करके पढ़ते हैं, एक एक करके सॉल्व करते हैं। ओके, एक गुड्स परचेज किया है हमने किससे, राम से। ठीक है, कितने का गुड्स परचेज किया है, 150 रुपए का। ठीक है, परचेज लिख देता हूं, परचेज किया है राम से 150 रुपए का गुड्स। अब क्या एंट्री में गलती क्या हो गई, एंट्री में गलती, एंट्री मतलब सब्सिडियरी बुक में जो पहले ही रिकॉर्ड करते हैं हम, सबसे फर्स्ट रिकॉर्डिंग जो होते हैं उसको बोलते हैं एंट्री। ठीक है, और जो हम लेजर में लेके जाते हैं, लेजर अकाउंट में सब्सिडियरी बुक से, उसको बोलते हैं पोस्टिंग। तो यहां पर गलती क्या में हुई है, एंट्री में गलती हुई है, रॉन्गली एंटर्ड लिखा है। अब कहां पर एंटर कर दिया, देखो परचेज है तो परचेज बुक में एंट्री होनी चाहिए, लेकिन सेल्स बुक में एंट्री हो गई। तो सेल्स बुक में एंट्री हो गई, सेल्स बुक में राम बोल के 150 रुपया इन लोगों ने लिख दिया। अब इसका इफेक्ट क्या होगा, इसका इफेक्ट ये होगा कि सेल्स बुक से जब लेजर में पोस्टिंग होगी तो देखो सेल्स बुक में लेजर में किस अकाउंट में पोस्ट होता है, टोटल सेल्स अकाउंट में, ठीक है ना, और आ, सेल्स अकाउंट में पोस्ट होता है। और ये जो राम का जो नाम आपने सेल्स बुक में लिख दिया, तो पोस्टिंग करते समय अकाउंटेंट यही समझेगा कि राम को कोई सेल हुई होगी, तो वो राम के किस अकाउंट में, सेल्स अकाउंट के तो क्रेडिट साइड में पोस्ट करेगा, क्योंकि सेल्स जो है वो क्रेडिट होती है, ऑलवेज इनकम है, क्रेडिट होगी। और राम को एज अ डेटर, वो सेल्स बुक से जब भी पोस्टिंग होती है किसी पर्सनल अकाउंट में, तो वो जनरली डेटर के लिए ही पोस्टिंग होती है, ठीक है। हम जिसको सेल करते हैं वो हमारा डेटर होता है, तो उसके डेबिट में पोस्टिंग होती है। डेटर के बायर जो है, कस्टमर जो है, डेटर जो है, उसके पर्सनल अकाउंट में डेबिट साइड में पोस्टिंग होती है। तो यहाँ पर भी राम के इसने डेबिट में पोस्टिंग कर दी होगी। ओके, तो ये हो रखा है हमारे यहाँ पर गलती। ठीक है, अब इसको हमको सही करना है, तो चलो इसको अच्छे से एनालाइज करते हैं। यहाँ पर छोटा सा ना लिख के इसको अच्छे से एनालाइज करते हैं। एक बार मैं इसको लेके चला जाता हूँ अपने रफ शीट में। ठीक है, यहाँ से हटा दिया, यहाँ आ जाते हैं।
ठीक है, तो हम जो डिस्कशन कर रहे थे कि राम से हमने जो परचेज किया 150 का, उसका एंट्री क्या हो गया, ये जो है ये है रॉन्ग एंट्री जो हुई है, ठीक है, ये रॉन्ग एंट्री ये बुक्स में अभी है, लेकिन करेक्ट एंट्री क्या होना चाहिए था, करेक्ट एंट्री होना चाहिए था हमारा, यहाँ पर मैं रेड कलर से लिखता हूँ करेक्ट एंट्री, परचेज अकाउंट को होना चाहिए था डेबिट और राम अकाउंट को होना चाहिए था क्रेडिट। ठीक है, ये जर्नल के फॉर्मेट में नहीं, बस बेसिकली ऐसे लिख रहा हूँ कि कौन सा अकाउंट डेबिट कौन सा अकाउंट क्रेडिट होना चाहिए था। ठीक है, तो ये है हमारी करेक्ट एंट्री। तो अब बताओ रेक्टिफिकेशन एंट्री क्या होगी, रेक्टिफिकेशन एंट्री क्या होगी। देखो रॉन्ग एंट्री को हमको रिवर्सल मारना पड़ेगा, तो रेक्टिफिकेशन एंट्री मैं ब्लू कलर से लिखता हूं, आप देखना। रेक्टिफाई करने के लिए सबसे पहले रॉन्ग एंट्री जो यहाँ पर हमने कर रखी है इसको करना पड़ेगा रिवर्स। तो एक बार इसका रिवर्सल जो है वो लिख लेते हैं। तो रिवर्सल के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, राम अकाउंट को आपको करने का पड़ेगा देखो डेबिट, ठीक है, राम अकाउंट को करना पड़ेगा डेबिट। सेल्स अकाउंट क्रेडिट हुआ था यहाँ पर, नहीं सॉरी गलत लिख दिया मैंने, रुको एक मिनट, राम अकाउंट को करना पड़ेगा यहाँ पर क्रेडिट, ठीक है, इसको रिवर्स कर रहे हैं रॉन्ग एंट्री को। सेल्स अकाउंट क्रेडिट हुआ था उसको करना पड़ेगा डेबिट, तो सेल्स अकाउंट जो है इसको करना पड़ेगा डेबिट, ठीक है। और ये जो करेक्ट एंट्री हमारी हुई नहीं है, ये करेक्ट एंट्री भी तो बुक्स में डालनी पड़ेगी। रॉन्ग एंट्री को हमने रिवर्स कर दिया, चलो रॉन्ग एंट्री का इफेक्ट जो है वो नलीफाई हो गया, लेकिन करेक्ट एंट्री भी तो डालनी पड़ेगी ना, तो करेक्ट एंट्री को भी रिकॉर्ड कर लेते हैं एक ही साथ रेक्टिफिकेशन के लिए। तो करेक्ट एंट्री में क्या होगा, परचेज अकाउंट को करना पड़ेगा हमको डेबिट, ठीक है, और राम अकाउंट को करना पड़ेगा क्रेडिट। राम अकाउंट जो होगा वो होगा क्रेडिट। तो नेट बुक्स में हमको इतने सारे एडजस्टमेंट्स करने होंगे, ये सारे डेबिट्स और क्रेडिट्स करने होंगे, तब जाके वो एरर रेक्टिफाई होगा। अब अमाउंट कितना था एक बार देख लेते हैं, अमाउंट था एक सौ पचास रुपये का, ठीक है, तो यहाँ पर हर जगह एक सौ पचास रुपये अमाउंट होगा, ठीक है। ये मैं Journal entry के फॉर्म में नहीं लिख रहा हूँ, बस लिख रहा हूँ कि कौन सी अकाउंट डेबिट होगी कौन सी अकाउंट क्रेडिट होगी। अब ये जो हमको रेक्टिफिकेशन में करना है, चलो इसकी Journal entry ड्राफ्ट करते हैं। तो देखो राम अकाउंट जो है वो यहाँ पर क्रेडिट हो रहा है 150 और यहाँ पर भी क्रेडिट हो रहा है 150, तो टोटल राम अकाउंट में क्रेडिट कितना होगा 150, ठीक है। तो एक बार Journal entry जो है लिखते हैं, रेक्टिफिकेशन जो एंट्री होगी वो यहाँ पर लिखते हैं। तो यहाँ पर टू राम अकाउंट, राम जो क्रेडिट होगा उसको लिखते हैं। देखो दो बार क्रेडिट हो रहा है, एक बार यहाँ पर 150, एक बार यहाँ पर 150, तो 300 रुपए से आपको राम अकाउंट को क्रेडिट करना पड़ेगा। और डेबिट क्या हुआ है, सेल्स अकाउंट एक बार डेबिट हुआ, परचेज अकाउंट एक बार डेबिट हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर परचेज अकाउंट डेबिट होगा 150 से, सेल्स अकाउंट डेबिट होगा 150 से, और राम अकाउंट क्रेडिट होगा 300 से। ये बन गई हमारी रेक्टिफिकेशन एंट्री, ठीक है, समझ में आ गया। अगर अभी भी समझ में नहीं आया तो मैं आपको कोशिश करता हूं किसी और तरीके से समझाने का। देखो परचेज किया था राम से एक सौ पचास रुपया, ठीक है। इसको रिकॉर्ड कहां कर दिया था, सेल्स बुक में। अब सेल्स बुक में रिकॉर्ड करने के कारण क्या हुआ, सेल्स बुक में रिकॉर्ड करने के कारण जब वहां से पोस्टिंग हुई ना, जब वहां से पोस्टिंग हुई लेजर में, तो क्या हो गया, सेल्स सॉरी सेल्स अकाउंट में चला गया क्रेडिट एक सौ पचास रुपए का और राम अकाउंट में चला गया डेबिट एक सौ पचास रुपए का। ये क्यों हुआ ये मैंने आपको समझा दिया, ठीक है, क्योंकि सेल्स बुक से जब भी आप पोस्ट करते हो तो टोटल जो है वो सेल्स अकाउंट के क्रेडिट साइड में जाता है सेल्स बुक का, और इंडिविजुअल जो पर्सनल अकाउंट्स होते हैं वहां पर वो उनके अकाउंट्स के डेबिट साइड में जाता है, क्योंकि जनरली सेल्स बुक में जो है वो हम डेटर्स का नाम लिखते हैं, जिनने हमारे से माल खरीदा है जिन लोगों ने, ठीक है, हमने जिनको माल बेचा है कह लो, तो उनके अकाउंट में डेबिट साइड में पोस्टिंग होती है। तो यही पोस्टिंग हो रखी है अकाउंट्स में, इसके कारण हमारा राम अकाउंट में डेबिट आ गया और सेल्स अकाउंट में क्रेडिट आ गया एक सौ पचास रुपए का। लेकिन होनी क्या चाहिए थी, परचेज अकाउंट में होना चाहिए था डेबिट और राम अकाउंट में होना चाहिए था क्रेडिट। अब देखो राम अकाउंट में एक सौ पचास रुपया क्रेडिट होना चाहिए था, लेकिन उसकी जगह हो गया राम अकाउंट में डेबिट एक सौ पचास रुपया। तो पहले जो डेबिट एक सौ पचास रुपया हो गया है उसको नलीफाई करने के लिए हमको एक सौ पचास रुपया क्रेडिट करना पड़ेगा राम अकाउंट में। राम अकाउंट की बात कर रहा हूं मैं, राम अकाउंट में गलती से जो एक सौ पचास डेबिट हो गया इसको सही करने के लिए एक सौ पचास क्रेडिट करना पड़ेगा, ठीक है। और राम अकाउंट में होना चाहिए था क्रेडिट एक सौ पचास, तो जो सही चीज होनी चाहिए थी उसको भी तो लिखना पड़ेगा, तो एक सौ पचास रुपए और क्रेडिट करना पड़ेगा। तो टोटल क्रेडिट कितना करना पड़ेगा, तीन सौ रुपए। एक सौ पचास इंटू टू, एक एक सौ पचास का क्रेडिट होगा इस डेबिट को ठीक करने के लिए जो गलती से डेबिट हो रखा है, और एक एक सौ पचास का क्रेडिट होगा असली क्रेडिट लाने के लिए जो होना चाहिए था। तो दो मिला के यहां पर राम अकाउंट में तीन सौ रुपया क्रेडिट हमने कर दिया। अब देखो सेल्स अकाउंट में चला गया क्रेडिट, लेकिन सेल्स अकाउंट में क्रेडिट नहीं होना चाहिए था, ठीक है, क्योंकि सेल तो हुई नहीं है, परचेज किया था उससे, तो सेल तो हुई नहीं है। तो सेल्स अकाउंट में जो क्रेडिट गया डेढ़ सौ का, उसको नलीफाई करने के लिए क्या करेंगे, देखो यहां पर मैंने सेल्स अकाउंट को डेढ़ सौ रुपए से डेबिट कर दिया, ठीक है, रेक्टिफिकेशन एंट्री में। और परचेज अकाउंट में डेबिट जाना चाहिए था डेढ़ सौ रुपए का, लेकिन परचेज अकाउंट में डेबिट थोड़ी गया था। देखो रॉन्ग एंट्री क्या हुई थी, इसमें परचेज अकाउंट आपको दिख ही नहीं रहा है, परचेज अकाउंट में डेबिट गया ही नहीं था, तो परचेज अकाउंट को क्या कर देंगे यहाँ पर डेबिट कर देंगे डेढ़ सौ रुपए। तो ये हमारी रेक्टिफिकेशन एंट्री बन जाएगी जो हमारे पूरे एरर को ठीक कर देगी। तो देखो कितना इजी है, लेकिन थोड़ा सा आपको शुरू में ये जब आप सोचोगे तो आपको थोड़ा सा टफ लग सकता है, लेकिन है इजी, ठीक है ना। तो ये रेक्टिफिकेशन एंट्री आपको सोल्यूशन में इतना कुछ नहीं लिखना है, जो आपसे ऑफिशियल सोल्यूशन मांगेगा उसमें आपको सिर्फ ये रेक्टिफिकेशन एंट्री ही लिखनी है। तो चलो इस रेक्टिफिकेशन एंट्री को हम क्या करते हैं, लिख देते हैं अपने सोल्यूशन में। तो मैं यहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ शॉर्टकट, ठीक है। मैं यहाँ से इसको करूँगा कॉपी, और मैंने ये जो है एक फॉर्मेट पूरा बना के रखा है अपना अगला illustration के लिए, तो यहाँ पर मैं इसको कर देता हूँ पेस्ट, ठीक है जी।
आप लोग को तो कॉपी में करना पड़ेगा, आप लोग कॉपी पेस्ट नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो purchase account debit, sales account debit to Ram account. अब सिर्फ लिखना बाकी है अमाउंट्स, तो कितना अमाउंट है, 150, 150 और राम अकाउंट में क्रेडिट 300 रुपये, ठीक है। ये था एंट्री नंबर 1 और ये है illustration number, illustration number 3। Okay, तो ये शायद से आपको अच्छे से समझ में आ गया, इसमें तो कोई डाउट आपको नहीं होना चाहिए। चलो पहला एंट्री जो है हमने कर लिया, अब दूसरा जो है उसको देखते हैं। अब दूसरी एंट्री में क्या बोला है, दूसरी एंट्री में बोला है कि a credit sale of goods amounting rupees 120 to Ramesh has been wrongly pass through the purchase book. अब उल्टा, पहले वाला जो गलती आपको बताया ना, इसका जस्ट उल्टा यहाँ पर बताया। पहले वाला का क्या किया था हमने, परचेज की एंट्री जो है सेल्स बुक में लिख दी थी, और इसमें हमने क्रेडिट सेल की एंट्री जो है, सेल की एंट्री परचेज बुक में लिख दी। तो बिल्कुल उल्टा होने वाला है, तो ज्यादा डीप में घुसूंगा नहीं मैं आपको समझाने के लिए, ठीक है। आपको बस इसकी जल्दी से एंट्री बता दूंगा। देखो यहाँ पर क्रेडिट सेल हुई है, कितना अमाउंट है, 120 रुपया। रमेश को सेल किया है, वो परचेज बुक में आपने रिकॉर्ड कर दिया। तो परचेज बुक में आपने रिकॉर्ड कर दिया मतलब परचेज अकाउंट में चला गया है डेबिट, परचेज अकाउंट में चला गया है डेबिट, और हमारा आ, क्या कहते हैं रमेश के अकाउंट में चला गया है क्रेडिट, तो रमेश का अकाउंट में चला गया है क्रेडिट। अब इसको सही करना पड़ेगा, ठीक है। तो एक बार लिख लेते हैं रॉन्ग एंट्री क्या हुई है फटाफट। यहाँ पर देखो रॉन्ग एंट्री जो है ना, रॉन्ग एंट्री वो क्या हुई है, परचेज अकाउंट में गया है हमारा डेबिट टू रमेश, ये हुआ है हमारा रॉन्ग एंट्री, ठीक है। तो कितने का था, 150 का था शायद, कहाँ गया, 120 का, ठीक है चलो 120 रुपये, 120 रुपये, ये हुई है हमारी रॉन्ग एंट्री, ठीक है ना। और करेक्ट एंट्री क्या होनी चाहिए थी, करेक्ट एंट्री जो है वो होनी चाहिए थी हमारा सेल्स हुआ है तो रमेश अकाउंट डेबिट होना चाहिए था। अच्छा एक मिनट, रमेश अकाउंट डेबिट होना चाहिए था 120 से, टू सेल्स अकाउंट होना चाहिए था 120 से, ठीक है ना। और रेक्टिफिकेशन एंट्री तो क्या बनेगी हमारी, रेक्टिफिकेशन एंट्री जो बनेगी उसमें हमको देखो रमेश जो क्रेडिट हो रखा है उसको डेबिट करना है, तो डेबिट कितना बार होगा, दो बार। एक बार इस क्रेडिट को ठीक करने के लिए 120 डेबिट होगा और एक बार करेक्ट डेबिट को रिकॉर्ड करने के लिए 120। तो रमेश अकाउंट जो डेबिट होगा वो 240 रुपए से होगा। रमेश अकाउंट जो डेबिट होगा वो होगा 240 से, और टू आ, क्या कहते हैं, परचेज अकाउंट जो गलती से डेबिट हुआ पड़ा है हमारा, परचेज अकाउंट यहाँ पर देखो गलती से डेबिट हुआ पड़ा है, होना नहीं चाहिए था, तो उसको क्रेडिट करना पड़ेगा। तो टू परचेज अकाउंट को एक सौ बीस रुपये से क्रेडिट कर देंगे और सेल्स अकाउंट को हमको क्रेडिट करना था पर सेल्स हुआ नहीं, तो टू सेल्स अकाउंट भी एक सौ बीस रुपया कर देंगे। तो यहाँ पर हमारा जो रेक्टिफिकेशन एंट्री है वो ये हो जाएगा, Ramesh account debit to purchase to sales. तो यहाँ आ जाते हैं, यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, इस बार मैनुअली लिख देता हूँ, रमेश अकाउंट, हैंड राइटिंग थोड़ी ख़राब हो सकती है, फास्ट फास्ट लिखूंगा, ठीक है ना। टू परचेज अकाउंट और फिर टू सेल्स अकाउंट। तो यहाँ पर 120, सॉरी 120 नहीं, 120 नहीं, 240, यहाँ पर 240, यहाँ परचेज में 120 और यहाँ सेल्स में भी 120, ठीक है। ये भी हो गया हमारा रेक्टिफिकेशन। अब आगे बढ़ते हैं थर्ड पॉइंट पे। थर्ड पॉइंट क्या है? On thirty first December 2020 goods of the value of rupees 300, goods of the value of rupees 300 were returned by Harisaran and were taken into inventory होगा, ठीक है। यहाँ पर एक वर्ड जो है इन्होंने मिस कर दिया है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ taken into inventory on the same date but no entry was passed in the books. देखो क्या हुआ है, ध्यान से पढ़ेंगे और समझेंगे, ठीक है। पढ़ के समझने की कला जो है वो हमको आनी चाहिए, तभी तो जाके एग्जाम में जो है आप क्वेश्चन देख के समझ पाओगे कि क्या लिखा है। 31 दिसंबर 2020 को goods of the value rupees 300 were returned by Harisaran. 31 दिसंबर 2020 को हरिसरन ने हमको 300 रुपए के गुड्स रिटर्न किए and were taken into inventory, यानी कि वो 300 गुड्स जो है, देखो ईयर का लास्ट डेट है 31 दिसंबर 2020, ठीक है। इन लोगों का जनवरी टू दिसंबर का ईयर चलता होगा, ठीक है। उस दिन इन, ये लोग इन्वेंट्री ले रहे थे, मतलब क्या स्टॉक की वैल्यूएशन कर रहे थे। तो स्टॉक की वैल्यूएशन लगाते समय इन्होंने जो 300 रुपए का गुड्स है उसको पकड़ लिया, तो स्टॉक की वैल्यू में ये 300 रुपए के गुड्स आ गए। लेकिन इन्होंने क्या गलती कर दी, इन्होंने जो है आ, ये जो गुड्स रिटर्न किए थे हरिसरन ने, उसकी कोई Journal entry पास नहीं की। Journal entry पास करना भूल गए ये लोग, मिस हो गया इनसे, एरर ऑफ ओमिशन। यहां पर क्या हुई है, एरर ऑफ कंप्लीट ओमिशन हुई है। तो सिंपल सी बात है, देखो यहां पर रेक्टिफिकेशन का क्या कह रहे हैं, देखो 31 दिसंबर 2020 लास्ट डेट है, उसी दिन को आप ट्रायल बना रहे हो, ठीक है। ट्रायल बनाने से पहले मान लो कि आपको ये एरर जो है वो आइडेंटिफाई हो गई है, उसी दिन ट्रायल बनता है, ट्रायल बनाने से पहले ही आपको ये एरर आइडेंटिफाई हो गई है कि हरिसरन ने 300 रुपए के गुड्स रिटर्न दिए हैं और ये 300 रुपए के गुड्स आपने स्टॉक में पकड़ भी लिया है। तो ये इन्फॉर्मेशन जो है ना वेयर टेकन इनटू इन्वेंट्री, ये बस कंफ्यूज करने के लिए दिया है, इससे हमको कोई मतलब नहीं है। देखो जब भी स्टॉक वैल्यूएशन होगा बिजनेस में तो जितना भी फिजिकल स्टॉक आपके दुकान में या गोडाउन में पड़ा रहेगा वो तो फिजिकली वेरीफाई होता है ना, उसको तो गिन गिन के काउंट कर करके देखते हैं कि कितना स्टॉक है, उस हिसाब से उसकी क्लोजिंग डेट पे वैल्यूएशन लगाते हैं, ठीक है। फिजिकल वेरिफिकेशन भी बोलते हैं उसको।
तो उससे यहाँ पर कोई लेना देना नहीं। वो बोल रहा है कि वेरिफिकेशन में वो तीन सौ रुपए के गुड्स जो है वो लिए गए थे। गलती क्या हो गई कि इस रिटर्न की कोई एंट्री पास नहीं हुई बुक्स में, no entry was passed in the books. अब तो इसको ठीक करने के लिए क्या करना पड़ेगा, सिंपल सा बात है भाई, एंट्री पास नहीं हुई, एंट्री पास कर दो। सेल्स रिटर्न की एंट्री क्या होती है बोलो? सेल्स रिटर्न की एंट्री होती है sales return account debit to जिस बंदे ने हमको गुड्स रिटर्न किया, तो हरिसरन ने गुड्स रिटर्न किया तो टू हरिसरन होगा, ठीक है ना। तो 31 दिसंबर 2020 को ही रिटर्न किया था, उस दिन आप एंट्री लेना भूल गए, तो सिंपल सा एंट्री रिकॉर्ड कर दो, वही Journal entry. यहाँ पर रेक्टिफिकेशन ऐसा तो नहीं हुआ कि किसी गलत अकाउंट में एंट्री हो गई या किसी गलत साइड में पोस्टिंग हो गई, ये सब कुछ नहीं हुआ, कोई गलती नहीं हुई है। मेन बात क्या है कि आपने एंट्री रिकॉर्ड करना ही भूल गए, तो रिकॉर्ड करना भूल गए तो एंट्री को रिकॉर्ड कर दो, बस सिंपल सा बात है, ठीक है ना। तो चलो इसकी Journal entry जो है वो लिख लेते हैं, rectification of errors में यहाँ पर थर्ड पॉइंट, थर्ड पॉइंट में ये जो एंट्री है वो क्या है, सेल्स रिटर्न अकाउंट डेबिट। इसको आप रिटर्न इनवर्ड अकाउंट डेबिट भी लिख सकते हो, ठीक है, रिटर्न इनवर्ड अकाउंट डेबिट भी लिख सकते हो। एक सेकंड, ये डेबिट थोड़ा, sales return account debit to Harisaran, Harisaran account कितने का था ये? ये था तीन सौ रुपये का, ठीक है, तीन सौ रुपये, ठीक है। तो जो एंट्री रिकॉर्ड होनी मिस हो गई थी, हमने उस एंट्री को रिकॉर्ड कर लिया, बस सिंपल, ओके। अच्छा आगे बढ़ते हैं, चौथे पॉइंट पे आ जाते हैं। चौथा पॉइंट अपना क्या है, an amount of 200 due from Mahesh Chand which had been written off as bad debt in a previous year was unexpectedly recovered and had been posted to the personal account of Mahesh Chand. अब ये वाला टॉपिक ना, इसमें बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट इन्वॉल्व है, इसलिए अपने दिमाग में अगर इधर उधर की कोई चिंता चल रही है तो उसको भगाओ पहले, ठीक है। और मेरी बात बिल्कुल ध्यान से कान खोल के दिमाग खुला रख के सुनना, ठीक है। देखो क्या हुआ था, महेश चंद बोल के आपका कोई डेटर था, क्या था, डेटर, उससे आपको दो सौ रुपये मिलने थे, उससे आपको दो सौ रुपये मिलने थे, और आपको ऐसा लग चुका था, मतलब आप श्योर थे कि ये दो सौ रुपये तो मेरे डूब ही जाएंगे, क्योंकि महेश चंद की हो सकता है कि हालत वगैरह ठीक नहीं होगी, तो आपको ऐसा लगा कि ये जो दो सौ रुपये महेश चंद से मिलने हैं ये पूरा पक्का डूबने वाला पैसा। तो आपने क्या किया, पिछले साल बुक्स में, देखो प्रीवियस ईयर की बात कर रहा है, पिछले साल बुक्स में बैड डेट रिकॉर्ड कर लिया। अकाउंटिंग टर्मिनोलॉजी चैप्टर पढ़े थे ना मुझसे, वहां पर मैंने बताया था बैड डेट क्या होता है। जब भी किसी डेटर से कोई पैसा मिलने वाला होता है लेकिन हमको लगता है कि ये पैसा मिलेगा नहीं, डूब जाएगा, तो हम एक लॉस बुक करते हैं। तो बैड डेट क्या है, एक लॉस है।
ठीक है। और वो जो पैसा उससे मिलने वाला होता है उसकी हम लॉस बुक कर देते हैं, क्योंकि अब हम हम सर्टेन हो गए, हम श्योर हो गए कि ये पैसा हमको अब मिलेगा नहीं। लेकिन कभी-कभी भगवान का करिश्मा, भगवान का दया हम पर ऐसा हो जाता है कि ये पैसा रिकवर हो जाता है, अनएक्सपेक्टेड होता है। तो मान लो कि जब भी बैड डेट्स हम कब रिकॉर्ड करते हैं, जब हमारी बुक्स क्लोज होने वाली होती है, ठीक है ना। आपने देखा होगा कि बहुत सारे व्यापारी दिवाली के समय क्या करते हैं कि नया बही खाता करते हैं, ठीक है। हमारे समाज में ऐसा होता है, दिवाली के समय नया बही खाता होता है। तो उस समय पुराने लोगों का हिसाब जो है ना वो एक एक करके चेक किया जाता है कि किससे कितना मिलना है, और लोग जो है दिवाली के दिन पुराना हिसाब जो है मिटा देते हैं, सारा पेमेंट करके हिसाब क्लियर कर देते हैं, और फिर नए साल की शुरुआत में जीरो से हिसाब शुरू करते हैं, ठीक है। तो ये महेश चंद जो है वो हिसाब चुकाया नहीं होगा, और जिस दिन इसकी बुक्स क्लोज हो रही होगी उस दिन क्या किया होगा, ओनर ने सोचा होगा कि अब ये महेश चंद पैसा देगा नहीं तो चलो इसका जो दो सौ रुपया है उसको लॉस बुक कर लेते हैं। तो उसने प्रीवियस ईयर में इसको बैड डेट बुक कर दिया, ठीक है। अब क्या हुआ कि इस साल, इस साल क्या हुआ, महेश चंद अचानक से कहीं से आया और वो दो सौ रुपया उसने हमको पे कर दिए, ठीक है। तो इस साल हम उसको क्या मानेंगे पता है, अगर पिछले साल में हमने किसी पैसे को बैड डेट रिकॉर्ड कर लिया था तो इस साल अगर वो हमको मिल जाती है तो उसको हम गेन मानेंगे। क्या मानेंगे, गेन, ठीक है। तो पिछले साल जो लॉस हुआ था उसके अगेंस्ट में इस साल हम उसको गेन रिकॉर्ड करेंगे। अब देखो यहां पर हुआ क्या है, इसको समझना पड़ेगा, ठीक है। चलो थोड़ा सा डिटेल्स में इसकी एक बार डिस्कशन करते हैं। नाम क्या है बंदे का, महेश चंद, ठीक है। इससे हमको मिलने कितने थे, दो सौ रुपए, लेकिन ये दो सौ रुपए को हमने क्या कर दिया, बैड डेट्स, ठीक है। अब ध्यान से देखना, जब भी हमने इसको बैड डेट्स में लॉस बुक किया होगा तो एंट्री क्या की होगी, Journal entry. तो बैड डेट्स की Journal entry क्या हुई होगी, देखो ध्यान से। बैड डेट्स एक लॉस है, सारे लॉसेस को accounts में क्या करते हैं, डेबिट, ठीक है। तो हमने बैड डेट अकाउंट किया होगा डेबिट दो सौ। अब लॉस तो डेबिट किया होगा दो सौ, क्रेडिट क्या किया होगा बताओ। देखो महेश चंद हमारा एक डेटर है, ठीक है, उससे हमको दो सौ रुपए मिलने थे। अब दो सौ रुपए मिलने थे मतलब बुक्स में उसकी एक दो सौ रुपए की डेबिट बैलेंस रही होगी, ठीक है ना, लिखते हैं इसको यहाँ पर, बुक्स में उसकी एक डेबिट बैलेंस रही होगी, क्योंकि देखो हर डेटर हमारा एसेट होता है और एसेट्स के डेबिट बैलेंसेज होते हैं। तो बुक्स में हमारा महेश चंद का एक हिसाब तो होगा ना कि उससे दो सौ रुपए मिलने हैं, और बुक्स में डेटर का हिसाब होना मतलब डेटर का डेबिट बैलेंस होना। अब जैसे ही आपने इस दो सौ को एक लॉस की तरह बुक कर दिया, आपने मन में मान लिया कि अब इससे कुछ पैसा वैसा मिलने वाला है नहीं, तो क्या आप बुक्स में इसका दो सौ रुपया डेबिट पड़ा रहने दोगे क्या? जैसे ही आप लॉस बुक करोगे, आप क्या करोगे कि महेश चंद का हिसाब को आप जीरो कर दोगे, क्योंकि आपने मान लिया कि अब इससे पैसे मिलने नहीं है तो इसका हिसाब बुक्स में रखने का कोई मतलब नहीं है। तो बैड डेट्स अकाउंट को तो हम डेबिट करेंगे, क्रेडिट किसको करेंगे, महेश चंद अकाउंट को क्रेडिट करेंगे टू महेश चंद अकाउंट, ठीक है, दो सौ रुपए से क्रेडिट कर देंगे। क्यों? क्योंकि महेश चंद के अकाउंट में ऑलरेडी हमारा दो सौ रुपया डेबिट पड़ा हुआ है। अब उस हिसाब को हमको खत्म करना है, क्योंकि हमने मान लिया कि उससे पैसे मिलेंगे नहीं तो उसका अकाउंट क्लोज करना है अपने बुक्स में, तो अकाउंट क्लोज करने के लिए दो सौ का क्रेडिट कर दिया। तो ये एंट्री हुई होगी पिछले साल, ये एंट्री हुई होगी पिछले साल, ठीक है, ये प्रीवियस ईयर में लिख दे रहा हूं यहां पर, जब हमने महेश चंद से जो पैसे मिलने थे उसको लॉस बुक किया था। अब करेंट ईयर में आ जाते हैं, ठीक है, ये है करेंट ईयर का सिनेरियो। करेंट ईयर में हमको महेश चंद से दो सौ रुपये मिल गए, ठीक है, तो दो सौ रुपये मिल गए, पर अकाउंटेंट ने क्या एंट्री कर दी करेंट ईयर में, आ, जो एंट्री हुई है उसको लिखता हूं पहले। अकाउंटेंट ने क्या एंट्री कर दी, देखो दो सौ रुपये मिले तो कैश को तो उसने डेबिट किया। कैश डेबिट करने का मतलब मैं जो बोलता हूं ना वो ये समझना कि कैश बुक के रिसीप्ट साइड में उसने एंट्री की, ठीक है, तो इसका मतलब कैश अकाउंट में डेबिट बैलेंस आया, क्योंकि कैश बुक का रिसीप्ट साइड मतलब ही कैश का डेबिट बैलेंस, ओके। तो कैश बुक में डेबिट साइड में एंट्री की, आप सिंप्लिसिटी के लिए मैं कहता हूं कि कैश अकाउंट डेबिट हुआ दो सौ रुपए से, ठीक है। और क्रेडिट करते समय देखो क्वेश्चन देखो, यहां पर लिखा है क्रेडिट जो हुआ ना वो कहां पर गया, वो posted to the personal account of Mahesh Chand, unexpectedly recover हुआ और had been posted to the personal account of Mahesh Chand. अब क्या हो गया इसने, आ, मैं आपको कैश बुक ही बना के दिखा देता हूं यहाँ पर। अम, चलो कैश बुक बना लेते हैं, ये छोटा सा कैश बुक बना देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर ये जो कैश बुक है इसके रिसीप्ट साइड में एंट्री हुई होगी, तो रिसीप्ट साइड में इसने क्या लिख दिया, दो सौ रुपये तो लिखा कैश के कॉलम में, साथ में यहाँ पर नाम लिख दिया महेश चंद। अब अकाउंटेंट को क्या पता, इतना इतना थोड़ी याद रहता है कि पिछले साल में इसके नाम पे बैड डेप्ट हमने राइट ऑफ कर दिया था। उसने देखा कि महेश चंद पैसे दे रहा है, फटाफट कैश बुक में महेश चंद लिख दिया। और ये जो एंट्री उसने की, ये जो यहाँ पर जो महेश चंद उसने लिखा, ये महेश चंद के अकाउंट में जाके पोस्ट हो गया होगा। अब इसके कारण क्या हुआ, यहाँ पर क्रेडिट जो आया, अब यहाँ पर आते हैं जो Journal entry में लिख रहा था, टू महेश चंद हो गया ये एंट्री, ठीक है, महेश चंद का दो सौ रुपये आ गया। अब एक बार कैश बुक मिटा देता हूँ, ठीक है। अच्छा कैश बुक मिटाता नहीं हूँ, थोड़ा इसको हटा देता हूँ इधर उधर, कैश बुक को, इस कैश बुक को ना यहाँ ले आता है, ठीक है, इसको भूल जाओ अभी कैश बुक को। अब यहाँ देखो महेश चंद के अकाउंट में हो गई थी क्रेडिट। अब क्या हुआ देखो, महेश चंद का जो दो सौ रुपया का डेबिट बैलेंस था उसके अगेंस्ट में ऑलरेडी पिछले साल हम उसका दो सौ का क्रेडिट कर चुके थे, ठीक है, बैड डेट्स का लॉस का एंट्री करते समय, तो महेश चंद का अकाउंट तो जीरो बैलेंस का हो गया। अब अगर आप उसमें क्रेडिट करोगे तो महेश चंद के अकाउंट में दो सौ रुपया का क्रेडिट आ जाएगा। दो सौ रुपया का क्रेडिट किसी भी पर्सनल अकाउंट में अगर दो सौ रुपया का क्रेडिट आ जाए तो इसका मतलब हमारे बुक्स के प्रति एक लाइबिलिटी किसी के पर्सनल अकाउंट में अगर क्रेडिट है मतलब क्या हमको उसको पैसे देने हैं, तो अगर आप महेश के अकाउंट में 200 रिकॉर्ड कर दोगे तो इसका इंप्लीकेशन क्या होगा, महेश चंद के अकाउंट में 200 क्रेडिट आ जाएगा, मतलब हमको महेश चंद को 200 देने हैं। तो ये तो गलती हो गई ना, महेश चंद का अकाउंट तो ऑलरेडी पिछले साल क्रेडिट करने के बाद वो खत्म हो गया था, तो यहाँ पर हम महेश चंद नहीं लिख सकते, ये अकाउंटेंट से गलती हो गई। ये पार्ट सही है, कैश अकाउंट डेबिट जो हुआ वो सही है, महेश चंद को हम क्रेडिट नहीं कर सकते। तो अब क्या क्रेडिट करेंगे, देखो बैड डेट, बैड डेप्ट जो पिछले साल हमने लॉस बुक किया था, मैंने अभी आपको बताया कि जब उसकी रिकवरी हो जाती है, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि जो आप लॉस मान लेते हो कि पैसा डूब गया तो वो कस्टमर आके आपको पैसे दे के जाता है, बिजनेस में ऐसा होता है। तो उसको क्या करना है, आ, उसको हमको आ, ये करना है, क्या कहते हैं, एक इनकम की तरह या गेन की तरह देखना है। अब आप लोग ये भी बोल सकते हो कि सर आ, तो जब तक फाइनली हम एकदम श्योर ही ना हो जाएं कि पैसे डूबेंगे ही तब तक रुक जाते हैं ना, एक बार लॉस क्यों बुक करते हैं, क्योंकि संभावना तो है कि वो फ्यूचर में पैसे दे देगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पर प्रूडेंस का कॉन्सेप्ट मैंने आपको सिखाया था, कंजर्वेटिज्म या prudence, P R U D E N C E. अब बातों को कहाँ से कहाँ लेके जा रहा हूँ मैं। प्रूडेंस के कॉन्सेप्ट में मैंने बोला था ना कि जब भी आपको लगता है कि कोई लॉस होने वाला है, थोड़ी सी भी आशंका होती है या आप रीजनेबली एक सर्टेनिटी के साथ बोल सकते हो कि हाँ एक लॉस होने वाला है, तो उस लॉस को बुक कर दो। तो उसी प्रूडेंस के कॉन्सेप्ट के हिसाब से हमको, हम श्योर थे कि ये बैड डेप्ट जो है ये होगा ही, ये बंदा जो है पैसे मारने वाला है, 99% भी अगर आप श्योर हो तो आप लॉस बुक कर दो। लेकिन अब भगवान की कृपा हमारे ऊपर हो गई तो और उसने पैसे दे दिए, वो अलग बात है, लेकिन जनरली क्या है कि हम श्योर ही थे कि ये पैसे डूब जाएगा, इसलिए हमने प्रूडेंस कॉन्सेप्ट के हिसाब से लॉस बुक कर दिया था। लेकिन अब जो पैसे मिल गए तो महेश चंद के अकाउंट को तो हम ये जो है यहाँ पर जो हमने क्रेडिट कर दिया ये हो गया हमारा गलत। तो मैं एक लाइन से ऐसे स्ट्राइक ऑफ करता हूँ। तो करेक्ट एंट्री क्या होनी चाहिए, ठीक है, यहाँ पर तो जो एंट्री हुई है यहाँ पर करंट ईयर में मैं इसको लिख देता हूँ, ये रॉन्ग एंट्री हुई है, ठीक है। करेक्ट एंट्री क्या होनी चाहिए, यहाँ पर लिखते हैं करेक्ट एंट्री, करेक्ट एंट्री होनी चाहिए। देखो कैश अकाउंट तो डेबिट होना ही चाहिए क्योंकि पैसा मिला है दो सौ रुपए से, और क्रेडिट होना चाहिए टू बैड डेट्स रिकवर्ड, ठीक है। ये आपने नया अकाउंट सुना होगा, बैड डेट्स रिकवर्ड, जो लोग इलेवन ट्वेल्व में बैड डेट्स की अकाउंटिंग कर चुके हैं उनको पता होगा। तो बैड डेट्स रिकवर्ड, अब इसको मैंने क्रेडिट क्यों किया, देखो बैड डेट्स रिकवर्ड जो है ये एक इनकम, या आप इसको गेन मान लो, इनकम तो नहीं है, आप इसको गेन मान लो, ठीक है, एक अनएक्सपेक्टेड गेन है ये। तो जो भी इनकम्स और गेन्स होती है बिजनेस में, जब वो होती हैं तो उसको क्रेडिट किया जाता है। इतना तो आपको पता है, एक्सपेंसेस और लॉसेस को डेबिट किया जाता है, इनकम्स और गेन्स को क्रेडिट किया जाता है। तो पिछले साल जो हमसे एक लॉस बुक हो गया था, अब उसको हमने कंपेंसेट करने के लिए इस साल एक इनकम बुक कर लिया, और कैश अकाउंट, कैश आया तो कैश अकाउंट तो डेबिट हो गई। तो ये एंट्री होनी चाहिए थी, ये एंट्री होनी चाहिए थी और एंट्री हो गई ये। तो प्रॉब्लम क्या हो गया कि महेश चंद का अकाउंट क्रेडिट हो गया, बैड डेट्स रिकवर्ड का अकाउंट क्रेडिट नहीं हुआ। तो महेश चंद का अकाउंट जो क्रेडिट हो गया उसको सही करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, अब यहाँ पर छोटा सा रेक्टिफिकेशन एंट्री लिखता हूँ, इसको थोड़ा सा कलर दूसरा ले लेते हैं। रेक्टिफिकेशन एंट्री क्या होगा, महेश चंद का अकाउंट जो गलती से क्रेडिट हो गया उसको डेबिट करना पड़ेगा। महेश चंद के अकाउंट को करना पड़ेगा डेबिट दो सौ रुपये से, और टू ये जो बैड डेट्स रिकवर्ड, ये जो बैड डेट्स रिकवर्ड हमारा क्रेडिट नहीं हुआ था उसको करना पड़ेगा, तो टू बैड डेट्स रिकवर्ड, ठीक है, दो सौ। तो यही एंट्री हमको रेक्टिफाई करके देगी सब कुछ जो भी गलतियां हुई हैं। तो इसको एक बार अपने सम में फेयर करके लिख लेते हैं। यहाँ पर फोर्थ पॉइंट था, देखो डबल मेहनत करवा रहे हो, एक बार वहाँ भी लिख रहा हूँ, एक बार यहाँ भी लिख रहा हूँ। Mahesh Chand account debit to bad debts recovered, ठीक है, अकाउंट। अब यहाँ पर कितना था, दो सौ रुपया, बस हो गई। आशा करता हूँ कि समझ में आ गया। इसीलिए इस illustration को मैंने अलग वीडियो में लिया क्योंकि मुझे पता था कि इसको समझाने में मुझे काफ़ी टाइम लगेगा आपको, ठीक है ना। लेकिन पूरी चीज़ जो है वो आपके दिमाग में बिल्कुल तीर की तरह घुस जानी चाहिए। चलो अब पांचवा पॉइंट जो है उसमें आ जाते हैं। A cheque received, cheque for rupees hundred received from Manmohan was dishonoured and had been posted to the debit side of sales return account. अजीब सी एरर है, ठीक है, अनएक्सपेक्टेड एरर है, लेकिन एरर है तो रेक्टिफाई करनी पड़ेगी। क्या हुआ है देखते हैं। चेक रिसीव किया है हंड्रेड रुपीज़ का मनमोहन से और वो डिसऑनर हो गया था। एक एक करके चलो पूरी चीज़ को जो है डिस्कस करते हैं। सबसे पहले यहाँ लिखते हैं चेक रिसीव हुआ हमारा मनमोहन से। एंट्री क्या होनी चाहिए चेक रिसीव करने की, bank account debit to Manmohan, M M लिख रहा हूँ, ठीक है, टू एम एम। तो अमाउंट कितना है, सौ रुपये का। ये चेक रिसीव की एंट्री है। अब जब चेक कोई आपका डिसऑनर हो जाता है तो मैंने आपको सिंपल बताया था, चेक रिसीव की जो एंट्री थी उसको रिवर्स मार दो, तो चेक हो गया डिसऑनर, इस एंट्री को कर देंगे रिवर्स, तो ये हो गया डिसऑनर का एंट्री, ठीक है। डिसऑनर का एंट्री क्या होगा, एम एम अकाउंट कर देंगे डेबिट सौ रुपये से टू बैंक, सिंपल, बस ऊपर वाली एंट्री को कर रहे हैं रिवर्स, ठीक है। ये हो गई डिसऑनर की एंट्री। अब आगे क्या हुआ देखो, डिसऑनर की एंट्री पास करते समय, डिसऑनर्ड की एंट्री पास करते समय डेबिट कर दिया अकाउंटेंट ने, मतलब पोस्टिंग करते समय लेजर में डेबिट डेबिट कर दिया सेल्स रिटर्न अकाउंट में, ठीक है। तो यहां पर डेबिट होना चाहिए था मनमोहन अकाउंट में पोस्टिंग, डेबिट की पोस्टिंग मनमोहन अकाउंट में होनी चाहिए थी, लेकिन डेबिट कहां हो गया, सेल्स रिटर्न अकाउंट में। तो इस एंट्री की आ, मैं एक बार इस एंट्री की जगह रॉन्ग एंट्री क्या हो गई, ये है करेक्ट एंट्री, और रॉन्ग एंट्री क्या हो गई, रॉन्ग एंट्री लिखता हूं मैं यहां, सेल्स रिटर्न अकाउंट डेबिट हो गया, टू बैंक तो सही है, मान लो टू बैंक जो है ये तो सही है, डेबिट में गलती हुई है तो सौ सौ, ये हो गया रॉन्ग एंट्री, और ये है हमारा करेक्ट एंट्री, ये है करेक्ट एंट्री, ठीक है, और ये है रॉन्ग एंट्री। अब रेक्टिफिकेशन एंट्री क्या होगी? रेक्टिफिकेशन एंट्री जो होगी वो सिंपल है। देखो आ, सेल्स रिटर्न अकाउंट में हमारा डेबिट होना चाहिए था, इसमें हुआ नहीं तो इसको डेबिट करना पड़ेगा। तो सबसे पहले लिखते हैं सेल्स, ओ सॉरी उल्टा बोल रहा हूँ, अरे यार गलती से सेल्स रिटर्न अकाउंट डेबिट में, सेल्स रिटर्न अकाउंट हमारा गलती से डेबिट हो गया था, इसको डेबिट नहीं करना था, ठीक है, मनमोहन अकाउंट को हमको डेबिट करना था, तो रेक्टिफिकेशन में हमारा मनमोहन अकाउंट डेबिट होगा, मनमोहन अकाउंट डेबिट सौ रुपए से, और टू सेल्स रिटर्न अकाउंट जो हमारा गलती से डेबिट हो गया था उसको क्रेडिट करना पड़ेगा, तो टू सेल्स रिटर्न अकाउंट सौ रुपए। तो ये होगा हमारा rectification entry, Manmohan account debit to sales return account. तो आ जाते हैं यहाँ पर पांचवा पॉइंट, इसकी एंट्री क्या लिखेंगे, Manmohan account debit to sales return account, ठीक है। अमाउंट कितना था, अमाउंट था सौ रुपया, ये सौ हमने बिठा दिया। तो देखो इसकी भी ये illustration जो है इसको भी हमने पूरी तरह से सॉल्व कर लिया, और नीचे सोल्यूशन दिया हुआ है, आप चाहो तो देख सकते हो, नरेशन वगैरह आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। इसके बाद हम क्या डिस्कस करेंगे पता है, इसके बाद जो है और इंटरेस्टिंग चीज़ें आने वाली हैं कि ट्रायल बैलेंस प्रिपेयर करने के बाद अगर एरर्स डिटेक्ट हो रहे हैं तो उनको कैसे सही किया जाए, ठीक है ना। तो आप हमारे साथ बने रहिएगा, इस लेक्चर को अच्छे से देख के यहाँ तक अच्छे से समझ लीजिएगा। कोई भी डाउट अगर आता है तो कमेंट्स में बताइएगा, ठीक है। और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। कमेंट्स में ये भी बताइएगा कि आपको चीज़ें समझ में आ रही है कि नहीं। अगर समझ में आ जाती हैं तो लिख देना एक बार कमेंट्स में कि हाँ सर सारी चीज़ें जो हैं ठीक से समझ में आ गई। वैसे इन वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।